Hello everyone, welcome to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. So finally हम आपके लिए इंग्लिश का जो लेक्चर वन है वो लेकर आए हैं। टेन मार्क्स की आपकी जो टोटल इंग्लिश है वो रहेगी और टेन मार्क्स आपको लेने ही लेने हैं। वो कैसे, वो मैं आपको बता देता हूँ। हमारे जो चैनल पे हैं वीडियोस अपलोड होंगी, आराम से हम थोड़ा थोड़ा सिलेबस कवर करेंगे, लेकिन आपको कंसिस्टेंट रहना होगा इस इसके लिए। और हाँ, बाकी सब्जेक्ट्स के भी जो हैं आपको लेक्चर्स बहुत जल्द ही प्रोवाइड होंगे और कुछ कुछ सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स आपको ऑलरेडी आना शुरू हो गए हैं इस चैनल पे। आप प्लेलिस्ट वगैरह में चेक कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। और जैसे जैसे हम पूरा कंसिस्टेंसी के साथ लेक्चर डालना शुरू कर दें तो मैं आपको जो है मैं आपको बता दूंगा, अपडेट करते रहूँगा मैं आप सभी को, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर इंग्लिश का जो है लेक्चर वन है आज हमारा, किसके ऊपर है वो? टेंसेस के ऊपर, ठीक है। तो टेंसेस वगैरह हम समझेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, quant study चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिले, नेक्स्ट time आपको मतलब ढूंढना ना पड़े। तो इसलिए आप सब्सक्राइब करके रखें, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बाकी जो लेक्चर्स आएंगे या फिर इसी का दूसरा लेक्चर आएगा इंग्लिश का ही, तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप देखते रहना वीडियोस और नोट करते रहना जो जो हम समझाएंगे वो आपने करना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे tense is the form taken by verb. देखो वर्ब एक फॉर्म लेता है टेंस, ठीक है, जो क्या इंडिकेट करता है? time और कंटिन्यूएंस या फिर कंप्लीटनेस ऑफ एक्शन, किसी भी एक्शन का कंप्लीटनेस। अब देखिए यही कंटिन्यूएंस या कंप्लीटनेस ऑफ एक्शन जो है ये चार कैटेगरीज से डिनोट किया जाता है, जो कि अब हम समझेंगे चार कैटेगरीज वो क्या हैं, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले सिंपल टेंस, ये जो ये जो सिंपल टेंस है ये यूज़ होता है हैबिचुअल या फिर रूटीन एक्शंस में, प्रेजेंट टेंस में, और action which is over in the past and action to happen in the future tense. अभी हम अच्छे से आगे समझ समझने वाले हैं, रूल्स वगैरह सब कुछ हम अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए कंटिन्यूअस टेंस, दूसरा एक्शन इज इनकम्प्लीट या कंटिन्यूअस या फिर कोई एक्शन हो रहा हो, देखिए वो ही जो है कंटिन्यूअस टेंस डिनोट करता है। अब देखिए परफेक्ट टेंस, इसमें क्या है, कोई एक्शन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, और किसी पर्टिकुलर time के साथ, ठीक है, वो हम सम, समझने वाले हैं आगे किस तरह से है। देखिए यहाँ पर फोर्थ जो है आपके पास परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। यहाँ पे क्या होता है, एक्शन जो है हो रहा होता है कोई किसी भी लॉन्ग पीरियड ऑफ time से, या फिर जो अभी ख़त्म नहीं हुआ होता है, ठीक है। अब ये पूरा हम डिटेल में समझते हैं कि कैसे क्या होता है। देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा इस साइड में नेम ऑफ टेंस और यहाँ पे आपको मिलेगा वर्ब फॉर्म की कौन सी वहाँ पे यूज़ होती है। अब देखिए प्रेजेंट सिंपल या फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट कह दें आप, यहाँ पे किस तरह से क्या यूज़ होता है। यहाँ पे यूज़ होता है वर्ब प्लस एस और ई एस। देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जैसे कि गो आपको पता है, तो आई गो आएगा। देखिए अगर यहाँ पर ही होगा तो गोज आएगा, क्योंकि ये क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ ई एस या एस यूज़ होता है। दूसरी एग्जांपल अगर लूँ तो he writes, W R I T E S, तो यहाँ पर क्या यूज़ हुआ, एस यूज़ हुआ ना। तो ये थर्ड फॉर्म के साथ अगर सिंगुलर हो, लेकिन याद रखना दे के साथ, दे के साथ गो आएगा ना कि गोज आएगा, ठीक है। अब देखिए प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस या फिर प्रेजेंट प्रोग्रेसिव जिसको कहते हैं, इसके साथ इज या एम या are plus verb plus I N G. Example के साथ दे, देख लेते हैं। I am going, देखिए यहाँ पर I N G भी है, वर्ब भी है, एम भी है, ठीक है। तीनों चीज़ें मतलब सेटिस्फाई कर दी हमने इस सेंटेंस को बना के। वर्ब की जो फॉर्म्स हैं यूज़ होती हैं, तीनों चीज़ें हमने यहाँ पर सेटिस्फाई कर दी हैं। उसी तरह से हम ही इज़ गोइंग, इज़ क्यों, क्योंकि थर्ड पर्सन है और सिंगुलर है। उसी तरह से they are going, third person है लेकिन क्या है, प्लूरल है ना, तो दे के साथ आर आएगा, प्लूरल के साथ क्या आएगा, आर आएगा। इतना तो आपको बेसिक सा पता भी होगा। अब देखिए यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, हैज़ या हैव या फिर third form of the verb. देखिए जैसे कि I have gone, gone क्या है, गॉन है वेंट, नहीं गो की थर्ड फॉर्म, और सेकंड फॉर्म क्या है, सेकंड फॉर्म है वेंट, ठीक है। तो has, I have gone to school या फिर सिंपली I have gone मान लो, या फिर ही हैज़ गॉन, ही के साथ हैज़ गॉन। उसी तरह से फिर से दे के साथ हैव, ठीक है, गॉन। अब तीनों चीज़ें यहाँ पर गॉन क्या है, ये हमने थर्ड यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको फिर से। Third form of the verb gone थी, हैव भी हमने लगा दिया था, आई जो आई भी हमने यूज़ किया था, या फिर ही के साथ हमने हैज़ यूज़ किया था, ठीक है। तो ये जो है वर्ब की, वर्ब कैसे हम यूज़ करते हैं यही दिखाया गया है यहाँ पे। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा हमारा वहाँ पे मैं ये भी समझाऊंगा, पूरा एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा, कुछ एक्सरसाइजेज भी हम वहाँ पे सॉल्व करेंगे जिस तरह से आपके एग्जाम्स में आते हैं क्वेश्चंस। यहाँ पर देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्या है ये, इसके साथ यूज़ होता है हैज़ या have plus been plus verb plus I N G. कैसे अब, जैसे I have been going, हो गया काम ख़त्म। यहाँ पे हैव भी यूज़ हुआ, बीन भी यूज़ हुआ, गोइंग भी यूज़ हुआ। उसी तरह ही हैज़ बीन गोइंग, देखिए ही हैज़ भी यूज़ हुआ, ही हैज़ बीन गोइंग, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे कि प्रेजेंट में हम कैसे यूज़ करते हैं। अब देखते हैं पास्ट की, पास्ट में हम कैसे यूज़ करते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे पास्ट सिंपल या फिर पास्ट इंडेफिनिट जिसे कहते हैं, यहाँ पे वर्ब की second form of the verb सिर्फ लगती है, second form of the verb. जैसे I went, he went, they went, she went, ठीक है। यहाँ पे क्या second form of the verb, ये तो आपको पता ही होगा, first form, second form and third form, ठीक है। यहाँ पर देखिए पास्ट कॉन्टिन्यूअस या फिर पास्ट प्रोग्रेसिव बोल सकते हैं आप। अब यहाँ पे क्या होता है, देखिए वॉज या were plus verb plus I N G. देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ा था, वहाँ पर हमने पढ़ा था इज, एम या आर इसकी जगह पर, लेकिन पास्ट कॉन्टिन्यूअस यानी कि प्रोग्रेसिव है ये। यहाँ पे वॉज या were plus verb plus I N G, सिर्फ इसमें चेंज है यहाँ पे, बाकी सारा सिमिलर है। देखिए मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत इस तरह से इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत लोगों ने पढ़ाई छोड़ दी होती है। मैं नहीं, मैं चाहता हूँ कि उनको भी जो है डाउट्स क्लियर हो जाएं, ठीक है। वॉज, जैसे I was going, ठीक है, I was going का मतलब क्या हो गया, वॉज भी यूज़ हो गया और गोइंग भी, वर्ब भी यूज़ हो गया और आईएनजी भी यूज़ हो गया। उसी तरह से नेक्स्ट अगर हम देखें तो दे, दे के साथ क्या यूज़ होगा, वर। वर क्यों, क्योंकि ये क्या है, प्लूरल है ना, थर्ड, तो वर यूज़ होगा प्लूरल के साथ। उसी तरह अब नेक्स्ट पास्ट परफेक्ट है हमारा। यहाँ पे क्या है, हैड यूज़ होता है और third form of the verb use होती है। आई हैड गॉन, सिंपल। देखिए प्रेजेंट परफेक्ट में ऐसा कुछ नहीं था, वहाँ पर आई हैव गॉन था, हैव या हैज़ यूज़ होता था। लेकिन ना एक बात याद रखना, पास्ट परफेक्ट में एक ही यूज़ होता है, हैड, चाहे ही हो, शी हो, वी हो, दे हो, हैड ही यूज़ होगा, ठीक है, इतना आप आ, समझ लीजिए। Had plus third form of the verb, ठीक है, इतना आप याद कर लीजिए। यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, past perfect continuous. Past perfect continuous क्या है, इसमें यूज़ होता है had been plus verb plus I N G, जैसे कि I had been going. Had been भी यूज़ हुआ, वर्ब भी यूज़ हुआ और I N G भी यूज़ हुआ। उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया है तो कोई बात नहीं, आप प्लीज़ कमेंट्स में बताएं, तो मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट लेक्चर में कुछ कुछ डाउट्स जो यहाँ इस वीडियो में रहे हैं वहाँ पे क्लियर करने के, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बता रहा था, I had been, had been, यहाँ पे गो, यहाँ पे I N G, यहाँ पे तो ये है ही। देखो आई हैड बीन गोइंग, ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। हैड बीन यहाँ पे यूज़ होता है किसके साथ, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अब इससे पहले हमने प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में पढ़ा था हैज़ बीन या फिर have been, लेकिन यहाँ पे सिर्फ हैड बीन ही यूज़ होता है, चाहे ही हो, शी हो, मतलब थर्ड पर्सन प्रोनाउन हो या फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन हो, कोई भी हो, क्या यूज़ होता है यहाँ पे, हमेशा हैड बीन ही यूज़ होगा, ठीक है। नेक्स्ट फ्यूचर। अब देखिए फ्यूचर, एक सेकेंड, फ्यूचर में क्या होता है, देखिए यहाँ पे फ्यूचर सिंपल सबसे पहले शेल या will plus verb. देखिए जैसे I shall go, I shall go, she will go. देखो विल जब यूज़ होता है तो ये कभी चेंज नहीं होगा, या शेल यूज़ होता है तो ये कभी चेंज नहीं होगा। फ्यूचर में जो है एस या ई एस हम यूज़ नहीं करते यहाँ पे, ठीक है, याद रखना ये चीज़। फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस या फिर प्रोग्रेसिव की बात करते हैं, shall will plus be plus verb plus I N G, I shall be going. देखिए शेल भी यूज़ किया हमने, बी भी यूज़ किया, गो भी यूज़ किया, I N G. अब गो क्या है, वर्ब है, I N G क्या है, I N G है, बी क्या है, जो इन्होंने बी दिया है यहाँ पे, शेल क्या है, ये उनके लिए भी है जिनको अंग्रेज़ी नहीं आती है, वो भी इसको जो है एक यूज़ कर सकते हैं कि हाँ जी ये जो शेल है ये रूल है। बी भी जो है उन्होंने बताया है यूज़ करने के लिए। हाँ, फर्स्ट की जो ये वर्ब की जो फॉर्म है फर्स्ट वो भी यूज़ करनी है और आईएनजी भी हमने यूज़ करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फ्यूचर परफेक्ट, इसके साथ यूज़ होता है shall plus have plus past participle, जैसे आई शैल हैव गॉन। देखिए पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी यूज़ हुई, हैव भी यूज़ हुआ, शैल भी यूज़ हुआ, ठीक है। तो सब कुछ जो है सेटिस्फाई हम कर रहे हैं अभी तक, सारे जो हैं ये रूल्स हम सेटिस्फाई कर रहे हैं। फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, इसमें क्या यूज़ होता है, शैल या विल प्लस हैव बीन। देखिए I shall have been, have been plus verb, verb go लगा लो, I N G I N G लगा लो, ठीक है। तो I shall be, I shall have been going to school मान लो। तो यहाँ पे क्या है, पूरा हम सेटिस्फाई कर चुके फिर से। अभी जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम बहुत सारी एग्जाम्पल्स लाएंगे जिनमें हम अच्छी तरह सीखेंगे कि किस तरह से एक्चुअल में इनको यूज़ किया जाता है। वहाँ पर एक पूरा सा चार्ट मैं आपके लिए लेके आऊँगा, कलेक्टिवली कहीं मतलब कलेक्ट करके लाऊंगा आपके पास पूरा का पूरा चार्ट सेंटेंसेस का। अभी तो हमने सिर्फ रूल्स का चार्ट लाया ना आपके पास, अब हम पूरा सेंटेंसेस का चार्ट लेके आएंगे आपके लिए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको समझ नहीं आया होगा तो आप ज़रूर जो है कमेंट्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि मुझे पता चले कि मैं कहाँ पे या फिर तेज़ जा रहा हूँ या फिर मुझे समझाना नहीं आया है यहाँ पे या स्लो जा रहा हूँ। आपके जो है फीडबैक पे डिपेंड करेगा जो भी ये बात होगी कि आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो सब आपके फीडबैक पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो thank you everybody to watch the lecture one. So here we end the lecture one of English that that was based on tenses, ठीक है। तो नेक्स्ट जो लेक्चर होगा वो भी टेंसेस के ही ऊपर होगा, लेकिन वहाँ पर हम कुछ एक्सरसाइजेज लेंगे। अच्छा, अब लास्ट पे एक मिनट में आपको ये भी बता दूं कि आ, हमारा एक चैनल है इंग्लिश विद मुजस्सिम। सबसे पहले आप Quant Study का जो Telegram चैनल है वो आप तो ज्वाइन कर ही लेंगे, लिंक के दिया होगा आपको डिस्क्रिप्शन में। लेकिन हमारा दूसरा भी एक चैनल है इंग्लिश विद मुजस्सिम, जो कि मैं, मैंने रिसेंटली ओपन किया था। वहाँ पर क्या है, वहाँ पर आप डिस्कशन कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप सर्च करेंगे Telegram पे इंग्लिश विद मुजस्सिम, वहाँ पर फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं। और मतलब वहाँ पर क्विज़ वगैरह भी होती हैं, बहुत कुछ होता है वहाँ पे, डिस्कशन भी होता है इंग्लिश के बेस पे। तो आप आ सकते हैं और ज्वाइन करके डिस्कशन कर सकते हैं। आप जो है इसकी स्पेलिंग देख सकते हैं और बाद में इसको सर्च कर सकते हैं। तो thank you very much for watching. I will see you in the next video.